नमस्कार, आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल शिक्षा सबको में। यहाँ हम लोग NIOS का जो माध्यमिक कक्षा है यानी हाई स्कूल, उसका व्यवसाय अध्ययन विषय पढ़ रहे हैं। तो व्यवसाय अध्ययन विषय के हम लोग पाठ्य तीन में हैं, जिसका कि शीर्षक है सेवा क्षेत्र। तो जो सेवा क्षेत्र या सर्विस सेक्टर है, उसके हमने दो सेक्टर के, तीन सेक्टर के बारे में हमने अभी तक पढ़ लिया है। सबसे पहला जो हमने पढ़ा था वो परिवहन सेवाओं के बारे में पढ़ा था, फिर हमने भंडारण सेवाओं के बारे में पढ़ा और उसके बाद हमने संदेश वाहन या संप्रेषण सेवाओं के बारे में पढ़ा। तो आज हम लोग जो इसका पाठ है आठ, उसका जो शीर्षक है डाक एवं कोरियर सेवाएँ, तो हम डाक और कोरियर सेवाओं के बारे में पढ़ेंगे। तो इसको प्रारंभ करने से पहले फिर मेरा आपसे एक बार अनुरोध है कि आप लोग इस वीडियो को ज़रूर अपने ऐसे साथियों के साथ शेयर करें जो कि NIOS से व्यवसाय अध्ययन विषय पढ़ रहे हों या किसी और बोर्ड से व्यवसाय अध्ययन विषय पढ़ रहे हों हिंदी माध्यम में। तो आइए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले डाक सेवाओं का अर्थ। तो मुझे लगता है कि हम लोगों ने और आपने भी कभी ना कभी अपने जीवन में डाक सेवाओं का उपयोग किया होगा। आपने कभी किसी को पत्र भेजा होगा या फिर हो सकता है कोई फॉर्म भरा हो तो उसके लिए कुछ postal order बनवाया हो, किसी को पैसे भेजे हों तो money order का उपयोग किया हो, या किसी घर के सदस्य का कहीं कोई खाता हो, जमा खाता हो, डाक में जो जो डाक ऑफिस होता है या डाक कार्यालय या पोस्ट ऑफिस जिसको बोलते हैं उसमें, तो इस प्रकार से अनेकों बार हम लोगों का सामना डाक सेवाओं से होता है। हमको डाक सेवाओं का उपयोग करना पड़ता है। जैसे पत्र और parcel ले जाने में डाक सेवाओं का उपयोग होता है, ऐसे ही धन भेजने में money order या postal order के माध्यम से डाक सेवाओं का उपयोग होता है। ऐसे ही डाक विभाग जो होता है वो जमा भी स्वीकार करता है, मतलब लोगों के पैसे जमा करता है, बचत का काम भी वहाँ होता है। उसमें कई प्रकार के खाते होते हैं जिस जिसके की माध्यम से लोग अपना पैसा जमा कर सकते हैं और उस पर ब्याज प्राप्त कर सकते हैं विभिन्न प्रकार से। तो ये जो विभिन्न सेवाएँ जो डाकघर द्वारा उपलब्ध कराई जाती हैं, इन सभी सेवाओं को हम डाक सेवाएँ कहते हैं। तो ये सारी सेवाएँ जो डाकघर देता है वो सारी डाक सेवाएँ कहलाती हैं। तो डाक सेवाओं का स्वरूप, अब डाक सेवाओं के मतलब बहुत सारे प्रकार हैं, ये बहुआयामी होती हैं, कई प्रकार की डाक सेवाएँ होती हैं। और जब ये शुरू हुआ था, जब शुरुआत हुई थी, तो मेनली जो मुख्य जो काम था वो था लिखित संदेशों का संप्रेषण, मतलब जो लेटर या कोई ऑर्डर है उसको एक जगह से दूसरे जगह पहुँचाने में डाक सेवाओं का उपयोग किया जाता था।
तो सन अठारह तक भारत जो डाक सेवाएँ थीं वो केवल और केवल सरकारी डाक को भेजने के काम आती थी, मतलब सरकारी पत्रों का आदान प्रदान डाक सेवाओं के माध्यम से किया जाता था। लेकिन सन अठारह के बाद जो डाक सेवाएँ थी वो जनसाधारण के लिए भी खोल दी गई और उसके बाद से आज तक जो डाक सेवाएँ हैं वो परिवर्तित होती आ रही है, मतलब कई प्रकार से उसके अंदर बढ़ोतरी होती आ रही है। वो केवल जो एक लिखित संदेशों के संप्रेषण की जो आवश्यकता थी उसके इतर इसने कई सारे और भी आयाम पा लिए हैं और कई प्रकार से ये जनता की सेवा कर रही हैं जो डाक सेवाएँ हैं। तो समय के साथ साथ डाकघर रुपए भेजने, parcel पहुँचाने, बैंकिंग, बीमा और अन्य कई सुविधाएँ प्रदान करने लगे। तो डाक सेवाओं का जो स्वरूप है वो बहुआयामी है। तो डाक से डाकघर सेवाएँ आम आदमी भी दे सकता है, मतलब कई सारी ऐसी फैसिलिटीज़ हैं जिसके माध्यम से डाकघर जो है सेवाएँ दे सकता है। कई प्राइवेट कंपनियों द्वारा भी डाक सेवाएँ प्रदान की जाती हैं, मतलब एक आम आदमी भी डाक सेवाएँ, कुछ डाकघर सेवाएँ ऐसी हैं जो आम आदमी भी दूसरे आदमी को दे सकता है और इसी प्रकार से कुछ प्राइवेट कंपनियाँ भी हैं जो कि डाक सेवाएँ प्रदान करती हैं, जैसे ब्लू डार्ट, ब्लैक फ्लैश या डीएचएल, ये सब आपने देखी होंगी। कई सारी कुरियर सेवाओं का भी आपने उपयोग किया होगा। इन जो जो प्राइवेट डाक सेवाएँ होती हैं उनको कुरियर सेवाएँ भी कहा जाता है। तो जो डाक सेवाएँ होती हैं वो लिखित संचार का सबसे विश्वसनीय साधन माना जाता है। हम ये मानते हैं कि अगर हमें किसी को बहुत ज़रूरी कोई सामान भेजना है तो हम डाक सेवाओं का उपयोग करके भेज सकते हैं, उस पर विश्वास कर सकते हैं डाक सेवाओं पे। तो इसमें क्या है, जैसे दूर दराज के क्षेत्रों में रहने वाले लोगों तक money order पहुंचाना, क्या कोई लेटर पहुंचाना, इसी प्रकार से ये क्या होता है, ये बहुत ही आसानी से आपको किसी भी इलाके में देश के मिल जाएँगी, क्योंकि इनका जो नेटवर्क है, इनका जो तंत्र है वो सारे देश में फैला हुआ है, तो ये आसानी से सुलभ है। तो डाकघरों द्वारा प्रदत्त सेवाएँ, तो अब डाक सेवाओं के प्रकार क्या-क्या होते हैं, किस-किस प्रकार की सेवाएँ डाकघर देते हैं। तो डाकघर सबसे पहले देते हैं डाक पत्र की सेवा, मतलब जिससे कि आप लिखित जो संप्रेषण है वो करते हैं, संदेश भेजते हैं। धन भेजने की सेवा भी इससे होती है, बैंकिंग सेवा भी इसमें सम्मिलित है और बीमा सेवा भी सम्मिलित है। इसके अतिरिक्त भी और कई सारी सेवाएँ डाकघर देते हैं। तो आइए एक एक करके इन सभी सेवाओं को जो डाकघर देते हैं उनके बारे में जानते हैं। तो जो सबसे पहली जो सेवा है वो है डाक पत्र सेवा। इसके अंतर्गत post card, antardeshiyan patra, liffafa, parcel डाक और बुक पोस्ट, ये पाँच प्रकार की सेवाएँ डाक पत्र सेवा के रूप में डाक डाकघरों द्वारा दी जाती है। सबसे पहला है post card. ये सबसे सरल और सबसे सस्ता साधन है लिखित संप्रेषण का। इससे सस्ता कुछ नहीं होता है। कहीं आपको कोई संदेश भेजना है तो आप post card का उपयोग कर सकते हैं, अगर बहुत कम पैसे आपके पास हैं तो। लेकिन इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर प्राइवेसी नहीं होती है, इसके अंदर गोपनीयता का अभाव होता है। क्यों अभाव होता है? क्योंकि ये खुला हुआ होता है। इसमें आप ये देख पा रहे हैं एक डाक, एक post card है। इसमें यहाँ पर आप जिसको भेजना होता है उसका जो पता है वो लिखते हैं और जिसने भेजा है उसका पता इस तरफ लिख सकते हैं। और इसके जो पीछे की तरफ है वो सादा कागज़ होता है, ऐसा ही पीले रंग का, इसके ऊपर आप अपना संदेश लिख सकते हैं। तो एक कार्ड जिसके दोनों ओर संदेश लिखा जा सकता है, उसमें post card होता है। साधारण post card और प्रतियोगिता post card, मतलब दो प्रकार के post card उपलब्ध होते हैं। तो जो साधारण post card है वो तो आप कहीं पर भी अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को, किसी को भी कोई संदेश भेजना है उसका उपयोग कर सकते हैं। लेकिन जो प्रतियोगिता post card होते हैं वो विशेष प्रकार के post card होते हैं जो कि टीवी या रेडियो पर जो प्रतियोगिताएं आयोजित की जाती हैं उसमें अपना संदेश भेजने के लिए उपयोग में लाए जाते हैं। इसी प्रकार से आप चाहें तो मुद्रित post card भी बनवा सकते हैं। आप चाहें तो उसमें अपने पते की जगह अपनी मोहर या अपना कोई लोगो टाइप का छपवा कर भी भेज सकते हैं, लेकिन उस वो थोड़ा सा महंगा होता है, थोड़ा महंगा पड़ता है। ऐसे ही एक सुविधा दी जाती है post card में जवाबी post card की, जिसके अंतर्गत क्या होता है, उसके अंतर्गत आप दो post card एक साथ मिला के भेजे जाते हैं, जिसमें से कि एक post card तो अपना संदेश भेजते हैं, जो दूसरा post card होता है उस पर आपका पता लिखा होता है और वो जो जो मिलने वाला है वो उस post card को वापस आपको संदेश प्राप्त करके भेज देता है, जो उसका संदेश होता है उसके साथ। तो इस प्रकार से उस वो इस उसी post card के माध्यम से जो दूसरा post card उसमें लगा हुआ है उसके माध्यम से आपको जवाब प्रेषित कर देता है, इसलिए इसको जवाबी post card भी बोलते हैं। अब है antardeshiyan patra. अंतर्देशीय पत्र क्या होता है? अंतर्देशीय पत्र भी एक लिखित संप्रेषण का माध्यम है। इसमें क्या होता है, हम सिंपल लेटर लिखते हैं और इसके अंदर जो अवेलेबल जो स्पेस होता है उसमें लिखा जाता है। और इसका सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि इसके अंदर जो आप संदेश लिखते हैं उसको कोई पढ़ नहीं सकता, तो इसमें गोपनीयता रहती है। तो इसका उपयोग किया जाता है देश में संदेश भेजने के लिए। इसका नाम है अंतर्देशीय, मतलब देश के अंदर, जो देश के भीतर ही जो संदेश भेजे जाते हैं वो अंतर्देशीय पत्र के माध्यम से भेजे जाते हैं। तो इसमें संदेश की गोपनीयता सुनिश्चित रहती है, वस्तु या कागज संलग्न नहीं किया जा सकता, मतलब इसी को ही मोड़कर, एक मोड़ यहाँ पर होता है, एक मोड़ यहाँ पर होता है, तो इसको आप मोड़कर फिर ये जो दिख रहा है आपको इससे चिप चिपका कर भेज दिया जाता है इसको। और यहाँ पर जहाँ आपको भेजना है उनका पता आप लिख देते हैं, यहाँ अपना पता लिख देते हैं। तो इस प्रकार से इसका उपयोग देश के भीतर जो आपको अपना संदेश है, लिखित संदेश एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाने के लिए किया जाता है। वहीं पर विदेशों में पत्र भेजने के लिए हम लोग एरोग्राम का उपयोग करते हैं। अब है liffafa. अभी तक तो हमने पढ़ा अंतर्देशीय पत्र और post card. तो जो अंतर्देशीय पत्र होता है उसके अंदर आप कुछ रख के नहीं भेज सकते हैं, कोई और कागज अगर आप किसी, आपको जो संदेश लिखना होगा वो अंतर्देशीय पत्र पर लिखना होगा। अगर आप चाहें कि किसी अच्छे से कागज पर, किसी दूसरे कागज पर लिखना चाहें तो उसके लिए अगर आपको उस कागज को भेजना है तो आप लिफाफे का उपयोग कर सकते हैं।
तो ये क्या होता है, कागज़ का एक ओर से खुला हुआ छोटे आकार का पैकेट होता है। इस प्रकार का एक liffafa होता है। इसमें आप यहाँ पर उसका पत्र का जो जिसको भेज रहे हैं उसका एड्रेस लिख सकते हैं और इसके पीछे जो है इस प्रकार का एक आकार होता है जिसको कि वापस चिपका दिया जाता है। इसको खोलते हैं, पैकेट होता है, इसके अंदर खोल के इसके अंदर पत्र, इसके अंदर जो आपको लिखना है पत्र, उसके इस जो पत्र, एक पत्र में आप लिखेंगे और उस पत्र को इस लिफाफे के अंदर डाल देंगे और चिपका कर भेज देंगे। लिखित संदेश को उसके अंदर डालकर बंद कर कर भेज दिया जाता है। इसमें आप तस्वीरें और बधाई पत्र भी भेज सकते हैं। ये कई प्रकार के लिफाफे बाजार में या डाकघर में उपलब्ध होते हैं, जैसे साधारण liffafa, रजिस्टर्ड डाक आदि के लिए liffafa, ये सब। liffafa क्या होता है? liffafa आप चाहें तो डाकघर से ना खरीद कर बाजार से भी liffafa खरीद सकते हैं, लेकिन अगर आपको उसको लिफाफे को किसी को डाक के द्वारा भेजना होगा, उसके अंदर कुछ रख के, तो आपको उस पर डाक टिकट लगाना पड़ेगा। डाक टिकट क्या होता है? डाक टिकट के माध्यम से आप लोग जो डाकघर का शुल्क है, जो फीस उसकी है एक जगह से दूसरी जगह भेजने के लिए, उसकी अदायगी करते हैं। जो post card, जो लिफाफे होते हैं, लिफाफे पर जो जो डाकघर से लिफाफे मिलते हैं उन पर टिकट लगाने की आवश्यकता तब तक नहीं होती कि जब तक कि आप उसके अंदर कुछ भारी चीज़ ना भेजें। वो एक हल्की चीज़ के लिए कुछ ग्राम एक वजन होता है, वहाँ तक के लिए उसका, उसकी वो कीमत लिफाफे की कीमत के रूप में वसूल कर लेते हैं आपसे। उसमें कोई टिकट लगाने की आवश्यकता तब तक नहीं होती जब तक कि आप उसमें थोड़ी भारी, जितनी अलाउड नहीं है उससे थोड़ी सी ज़्यादा अगर भेजेंगे आप, अलाउड से ज़्यादा भेजने पर आपको शुल्क देना पड़ेगा, जो कि डाक टिकट के रूप में आपको देना होगा। इसके बाद है parcel डाक। तो parcel डाक में क्या होता है, अभी तक हमने जो चीज़ें पढ़ी वो केवल संदेश भेजने के लिए थी। ये जो parcel डाक होता है, इससे आप कोई वस्तु भी किसी अपने दोस्त को या किसी रिश्तेदार को भेज सकते हैं। इसमें क्या होता है, parcel के रूप में वस्तुएं भेजी जा सकती हैं। इस प्रकार से आप देखते होंगे आजकल फ्लिपकार्ट, अमेजन वगैरह से भी इस प्रकार के ही कार्टन में सामान पैक होकर आपके पास तक आते हैं। वो भी parcel डाक का एक स्वरूप है। वो बस कंपनी उसमें दूसरी होती है जो प्रेषित करती है, कोई ना कोई निजी कुरियर सेवा होती है। कभी-कभी हम लोग डाकघर के द्वारा भी कुछ जो ई कॉमर्स वाली कंपनियां हैं वो आपके पास तक सामान पहुंचाती हैं। तो ये एक विश्वसनीय और सस्ता साधन है अपनी एक वस्तु को दूसरी जगह तक भेजने का। डाक शुल्क जो होता है वो parcel के वजन के अनुसार लिया जाता है। जो फीस आपसे, अगर आपको कोई बॉक्स भेजना है, कोई वस्तु भेजनी है, तो जो डाकघर वाला होगा वो आपका उस वस्तु का वजन नापेगा पैक होने के बाद और उसके हिसाब से उसके ऊपर टिकट लगाएगा और आपसे उसका पैसा लेगा, शुल्क लेगा। इसके बाद है अंतर्देशीय और विदेशी parcel डाक के लिए अलग-अलग डाक व्यय होता है। मतलब अगर आपको देश के भीतर ही भेजना है तो आपको अलग डाक व्यय होगा और विदेश में अगर आपको कोई parcel भेजना है तो उसका डाक व्यय अलग होगा। और नॉर्मली क्या होता है कि देश में जो आप भेजते हैं डाक, वो विदेशी जो आप डाक भेजते हैं उसके मुकाबले सस्ती होती है। मतलब अगर देश में भेजेंगे तो आपको सस्ता पड़ेगा, विदेश में अगर कोई parcel आपको भेजना होगा तो वो महंगा होगा।
इसके पश्चात है बुक पोस्ट। बुक पोस्ट में क्या होता है? मुद्रित सामग्री, किताबें या पत्रिकाएँ, बधाई पत्र, ये सब भेजने के लिए हम लोग बहुतायत में बुक पोस्ट का भी उपयोग करते हैं। बुक पोस्ट और parcel में यह अंतर होता है कि parcel में तो पूरी तरीके से सील मोहर लगा के वस्तु को बंद कर दिया जाता है ताकि उसको कोई बीच में खोले ना, लेकिन बुक पोस्ट में जो मोहर बंद करके नहीं भेजा जाता है, सिंपली उसको बंद करके भेज देते हैं, उसको कहीं पर भी कोई खोल कर देख सकता है। तो और उसके ऊपर क्या होता है, उसमें liffafa के ऊपर या जो भी parcel है उसके ऊपर बुक पोस्ट की मोहर लगा दी जाती है। अक्सर जो आपको NIOS की किताबें आपको मिलती हैं वो सारी की सारी बुक पोस्ट से ही आती हैं, जो उसकी सामग्री आपको पढ़ने के लिए आती है वो सारी बुक पोस्ट के माध्यम से ही आती है। तो इसमें किताबें और दस्तावेजों के liffafa मोहरबंद नहीं होते हैं, मतलब सील नहीं होते हैं। liffafa के बाहर बुक पोस्ट की मोहर लगी होती है। बुक पोस्ट पर डाक शुल्क बंद लिफाफों के मुकाबले कम होता है। समझ गए आप, parcel के मुकाबले बुक पोस्ट पर डाक शुल्क कम होता है। इसके पश्चात है जो अगली प्रकार की सेवा डाकघर देते हैं वो है धन भेजने की सेवाएँ। हो सकता है आप लोगों ने भी इसका उपयोग किया हो। तो दो प्रकार से आप डाकघर के माध्यम से धन भेज सकते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को money order या postal order के माध्यम से आप धन भेज सकते हैं। तो money order में क्या होता है, ये डाकघर के जरिए धन भेजा जा सकता है। इसमें एक डाकघर द्वारा दूसरे डाकघर को जारी किए जाने वाला ऑर्डर या आदेश होता है जिसको कि money order कहते हैं। मतलब एक डाकघर दूसरे डाकघर को आदेश देता है कि आप ये पैसा दे दें। तो ये आदेश किस किसके तरीके से जाता है, ये इस आदेश के लिए आपको एक फॉर्म भरना पड़ता है जिसको money order फॉर्म बोलते हैं। तो आपको जैसे आपको मान लीजिए हज़ार रुपये भेजने हैं किसी अपने दोस्त हरी को उसके गांव तक, तो आप गए डाकघर पे, आपने एक फॉर्म भरा जो कि फॉर्म इस प्रकार का होगा। इसमें आपने उसका एड्रेस लिखा जिसको भेजना है, इसमें आपने पैसे लिखे, पैसे का विवरण दिया, कितने आपको हज़ार रुपये भेजने, हज़ार रुपये लिख दिया, और हज़ार रुपये पर कुछ कमीशन दस रुपये या पंद्रह रुपये या बीस रुपये डाकघर आपसे लेगा, उसको भेजने की सेवा का जो शुल्क है वो लिया जाएगा आपसे। तो ये आपको पूरा फॉर्म भरना होगा। इसके अंदर आप संदेश भी दे सकते हो कि भाई हज़ार रुपये मैं तेरे को तेरी किताबों के लिए भेज रहा हूँ, या हो सकता है आप स्कूल की फ़ीस के लिए भेज रहा हूँ। जिस जो भी आपका पर्पज़ है, जिस जिस भी लिए आप भेज रहे हैं वो आप उसमें मेंशन कर सकते हैं, लिख सकते हैं, संदेश उसमें लिख सकते हैं। और फिर उस उसको जब आप भेजेंगे तो एक डाकघर से दूसरे डाकघर पे वो फॉर्म जाएगा और उसके बाद वो जो व्यक्ति है उसके उसको वो जो डाकिया है उस तक वो पैसा ले जाएगा और उससे उस फॉर्म पर साइन करा के वापस में पावती आपको भेज देगा। मतलब आपको रिसिप्ट मिल जाएगी कि आपके दोस्त को पैसा मिल गया है। अगले जो प्रकार से आप धन भेज सकते हैं वो है postal order. इसमें क्या होता है, इसमें सिंपली आपको ये एक सुविधाजनक तरीका है। इसमें आपको सिंपली एक postal order खरीदना पड़ता है। इस postal order में जिसको भेजना है उसको, उसका नाम लिखना पड़ता है। ये अलग-अलग मतलब मूल्य के postal order आप ले सकते हैं। दस रुपये, सौ रुपये, हज़ार रुपये, विभिन्न मूल्य वर्गों में ये उपलब्ध होते हैं। जो भी मूल्य वर्ग आपको सूट करता है, आप हज़ार रुपये का postal order चाहते हो, हज़ार रुपये का postal order लीजिए। उसमें जिसको आपको भेजना है उसका नाम लिख दीजिए और पीछे अपना साइन कर दीजिए। और दूसरी जगह पर वो जो, जो डाक, डाक जिसको आप भेजेंगे वो उसको आपको ये, ये सिंपली इसमें और money order में ये फ़र्क है कि money order में तो जो फॉर्म है वो वहीं जमा हो जाएगा आपका और वो डाकिया लेके जाएगा। इसमें उल्टा होता है, इसमें आपको जो postal order है ये उस व्यक्ति को देना पड़ेगा जिसको कि आप पैसे दे रहे हैं। एक तरह से इसको चेक की तरह समझ लीजिए आप, जैसे बैंक चेक इशू करते हैं उसी प्रकार से आप postal order किसी को इशू कर सकते हैं, उसको ये आपको देना पड़ेगा, वो इसको ले जाकर जितने पैसे का होगा postal order उतने पैसे किसी भी डाकघर से प्राप्त कर सकता है। आपको वैसे उसके अंदर डाकघर भी मेंशन करना पड़ेगा कि किस डाकघर से उसको लेना है। तो इसमें एक निर्धारित शुल्क आपसे लिया जाएगा। तो प्राप्तकर्ता तथा जिस डाकघर से नकद राशि लेनी है उसका नाम लिखकर आप भेज देते हैं, उसको दे देते हैं और वो जाकर इसको भुना लेता है। इसमें अगर आप दो लाइनें खींच दें साइड में तो ये रेखांकित हो जाता है और इसका भुगतान केवल और केवल जो प्राप्त करता है उसको अपने अकाउंट में ही लेना पड़ेगा। मतलब फिर ये अकाउंट पे ही हो जाता है। वो उसका, उसको फिर अपना डाकघर में खाता होना चाहिए, उस खाते में डालेगा तभी ये उसको प्राप्त हो पाएगा। तो बहुत ज़्यादा अगर आपको सिक्योर करना है कि जिसको भेज रहे हैं पैसा, जिसको दे रहे हैं केवल उसी को ही पैसा मिले, तो आप उसको रेखांकित भी कर सकते हैं या क्रॉस भी कर सकते हैं दो लाइनें खींचकर। इसके पश्चात है बैंकिंग सेवाएँ। तो डाकघर बैंकिंग सेवाएँ भी देते हैं, जिसमें कि बहुत से प्रकार के खाते इसके अंदर होते हैं, जैसे डाकघर बचत बैंक खाता, डाकघर आवर्ती जमा योजना, डाकघर सावधि जमा खाता, डाकघर मासिक आय योजना, छः वर्षीय राष्ट्रीय बचत पत्र योजना, पंद्रह वर्षीय सार्वजनिक भविष्य निधि खाता, किसान विकास पत्र, वरिष्ठ नागरिक बचत योजना, कई सारे प्रकार के जो डाकघर के बचत खाते होते हैं वो होते हैं। इसको भी हम एक एक करके देख लेते हैं। डाकघर बचत बैंक खाता सबसे पहला है। इसमें क्या होता है, जैसे सेविंग अकाउंट होता है ये, जितने भी पैसे आपके पास हों आप किसी भी समय जमा करा सकते हैं। निकालने और जमा करने की कोई सीमा नहीं होती है। खाता खोलने के लिए पचास रुपये की न्यूनतम राशि आवश्यक होती है। खाते में आप मैक्सिमम एक लाख रुपए तक रख सकते हैं और खाता संयुक्त रूप से भी चलाया जा सकता है। जब आप संयुक्त रूप से चलाते हैं दो या दो से अधिक लोगों के साथ, तो इसमें आप दो लाख रुपए तक रख सकते हैं। तो इसमें क्या होता है, आप कभी मैंने कहा कि आप जमा भी कर सकते हैं, तो जमा करने के लिए और निकालने के लिए दोनों के लिए एक पर्ची होती है, उसको भरकर आप अपना पैसा निकाल सकते हैं, या फिर डाकघर आपसे आप चाहें तो चेक भी आप इश्यू करा सकते हैं और चेक के माध्यम से भी धन निकाल सकते हैं। इसके पश्चात है डाक, डाकघर आवर्ती जमा योजना। आवर्ती मतलब एक निश्चित समय के बाद। तो हर इसमें क्या होता है, जैसे डाकघर जो बचत बैंक है उस खाता है उसके अंदर तो आप कभी भी पैसा जमा कर सकते हैं और कितनी बार हम महीने में जमा करा सकते हैं। लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें आपको महीने में या दस, जितना भी आपका एक फ्रीक्वेंसी होगी, आवृत्ति होगी, उसके हिसाब से पैसा इसमें आप जमा करा सकते हैं। न्यूनतम दस रुपये से खाता खोल सकते हैं और पाँच रुपये के गुणांक से जमा करने की कोई अधिकतम सीमा इसमें नहीं होती। जमा प्रत्येक माह होता है और कितने साल के लिए होता है? पाँच साल के लिए होता है। ठीक है? तो एक व्यक्ति के नाम से एक से अधिक आवर्ती जमा खाते खोलने पर कोई पाबंदी नहीं है, आप चाहें जितने भी खाते खोल सकते हैं। एक एक वर्ष बढ़ा करके जो पाँच साल की जो सीमा है उसको आप फर्दर पाँच सालों के लिए बढ़ा सकते हैं। मतलब आप कुल मिला के इसको दस साल तक इस खाते को रख सकते हैं, डाकघर आवर्ती जमा योजना को। इसमें आपको एक निश्चित ब्याज मिलता है जो कि तिमाही तिमाही के हिसाब से आपको देय होता है। अगला है डाकघर सावधि जमा खाता। अभी तक तो हमने पढ़ा कि हम हर महीने या कुछ समय में जमा कर रहे थे पैसा। अगर आपके पास बहुत कुछ ज़्यादा पैसा आ गया है जो कि आप इकट्ठा एक जगह जमा करना चाहते हैं तो उसके लिए फिक्स्ड डिपॉजिट या सावधि जमा खाता यूज़ किया जाता है, जिसमें कि जो जमा करने की जो अवधि है वो पहले से ही निश्चित होती है। दो सौ रुपये की न्यूनतम राशि से कोई भी व्यक्ति एक खाता खोल सकता है। इसकी कोई अधिकतम सीमा नहीं होती है। एक ही बार में पूरी राशि आपको जमा करनी पड़ती है। राशि एक निश्चित अवधि से एक, दो, तीन, पाँच, दस इन सालों के लिए होती है। खाते पर तिमाही चक्रवृद्धि ब्याज लगाकर वर्ष में एक बार आपको दिया जाता है। तो वो तो हो गया जब आपको इकट्ठा पैसा जमा करना है। इसके पश्चात है डाकघर मासिक आय योजना। अब क्या है, आपके पास मान लीजिए पैसा है काफ़ी और आप उसको जमा करते हैं और आप चाहते हैं कि उस पैसे के माध्यम से आपको हर महीने कुछ ना कुछ पैसा, कुछ ब्याज मिलता रहे, तो उसके लिए आप खुलवा सकते हैं डाकघर मासिक आय योजना। इसमें क्या होता है, एक निश्चित रकम छः वर्ष के लिए जमा की जाती है। जमाकर्ता को हर महीने ब्याज मिलता है। जो मिलता है ब्याज उसमें क्या है, रुपये पंद्रह सौ। अब आप कितना पैसा जमा करा सकते हैं, रुपये पंद्रह सौ या अधिकतम राशि रुपये साढ़े चार लाख रुपए तक आप जमा करा सकते हैं। और अगर आपका संयुक्त खाता है, किसी के साथ पार्टनरशिप में खाता है, तो आप नौ लाख रुपए तक जमा करा सकते हैं। तो ब्याज के अलावा जमा राशि पर पाँच प्रतिशत बोनस भी इसमें दिया जाता है। तो अगर किसी आदमी को पेंशन या वेतन की तरह नियमित आय चाहिए तो वो ये खाता खोल सकता है। इसके पश्चात है छः वर्षीय राष्ट्रीय बचत पत्र योजना। तो इसमें क्या है, इसमें एक सर्टिफिकेट होता है, एक बचत पत्र मिलता है जिसको कि नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट बोलते हैं, एनएससी बोलते हैं इंग्लिश में। तो इसको कोई वयस्क यानी कि एडल्ट, दो एडल्ट द्वारा जॉइंटली खरीद सकते हैं, संयुक्त रूप से ले सकते हैं, या कोई ट्रस्ट भी इसको खरीद सकता है। न्यूनतम जमा राशि रुपये सौ है, जबकि कोई अधिकतम सीमा नहीं होती। हर एक जो सर्टिफिकेट है उनकी अलग-अलग कई सारे मूल्यों में ये मिलते हैं, मतलब सौ रुपये, दो सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये, इस तरीके के मूल्यों के राष्ट्रीय बचत पत्र उपलब्ध होते हैं।
और जमा राशि पर छमाही वही चक्रवृद्धि ब्याज होता है। पहले से ही जो हर जो हर एनएससी सर्टिफिकेट होता है उसमें लिखा होता है कि छः महीने बाद आपको कितने पैसे मिलेंगे। जैसे आप दस हज़ार लगाएँगे तो हो सकता है दस छः साल बाद आपको दस हज़ार छः सौ मिल जाएँ, आठ सौ मिल जाएँ, दस हज़ार नौ सौ मिल जाएँ, तो या दस या अठारह हज़ार मिल जाएँ, सोलह हज़ार मिल जाएँ, वो सब पूरा लिखा होगा पहले ही। तो छः वर्ष बाद ये पत्र डाकघर से भुनाए जा सकते हैं। छः वर्ष जब पूरे हो जाएँगे तो आप उसको डाकघर से भुना सकते हैं, मतलब पैसा अपना ले सकते हैं। अगला है पंद्रह वर्षीय सार्वजनिक भविष्य निधि खाता। तो ये जो भविष्य निधि खाता है ये होता है आदमी के भविष्य के लिए जो पैसा है वो बचाने के लिए। तो ये एक लंबी अवधि का होता है, पंद्रह साल तक इस खाते को आप रख सकते हैं, बल्कि उससे भी आगे बढ़ा सकते हैं। तो व्यक्ति अपने नाम से ले सकता है या अपने छोटे बच्चे जो अवयस्क हैं, अठारह साल से कम के हैं, उनके नाम पर भी खाता खोल सकता है। हर साल कम से कम पाँच सौ रुपये इसमें जमा करने होते हैं। एक वर्ष में अधिकतम सीमा सत्तर हज़ार रुपये है आपकी किताब के हिसाब से, लेकिन इस समय इसकी कीमत जो सीमा है वो डेढ़ लाख रुपये है। तो आप इसको चाहें तो बारह किस्तों में जमा कर दें साल में, अधिकतम बारह किस्तों में, ठीक है, या फिर एक मुश्त सत्तर हज़ार रुपये जमा कर दें। तीन वर्ष बाद इसमें ऋण की सुविधा होती है और कुछ समय बाद तीन या चार साल या पाँच साल बाद कुछ पैसा आप इसमें से निकाल भी सकते हैं, पार्ट मतलब कुछ अंश निकाल भी सकते हैं। तो इसमें जमा राशि पर आयकर में छूट मिलती है, ठीक है। इसके पश्चात है किसान विकास पत्र। किसान विकास पत्र में क्या होता है, ये भी जैसे नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट या, या राष्ट्रीय बचत पत्र था, उसी प्रकार का एक पत्र होता है। इसमें एक निश्चित राशि के निश्चित राशि अवधि के भीतर दुगनी हो जाती है। तो कुछ एक टाइम देते हैं, आठ साल नौ साल जितना भी होगा उसके अंतर्गत आपको आपका पैसे का दुगना मिलेगा। तो इसको भी जैसे एनएससी था, कोई भी खरीद सकता है, कोई वयस्क या दो वयस्क मिलकर खरीद लें या फिर न्यास द्वारा या जो, जो ट्रस्ट है उसके द्वारा खरीद लिया जाए। तो इस, इसके भी अलग अलग मूल्य वर्ग में ये मिलते हैं और इनका जो एक लॉक इन पीरियड होता है उससे पहले रुपए नहीं निकाले जा सकते। उस लॉक इन पीरियड के बाद आप पैसे निकाल सकते हैं, भले ही वो जो निश्चित अवधि है वो पूरी ना हुई हो, जबकि ये रकम दुगनी होनी थी, उससे पहले आप निकालेंगे तो आपको थोड़ा पैसा कम मिलेगा। अगला है वरिष्ठ नागरिक बचत योजना। तो इसमें क्या होता है, ये सीनियर सिटीजन्स के लिए होती है, वरिष्ठ नागरिकों के लिए होती है। इसमें रुपए एक हज़ार के गुणकों में अधिकतम पंद्रह लाख रुपए तक केवल एक बार में जमा कर सकता है। इसकी परिपक्वता अवधि जो है पाँच साल होती है। इसमें ब्याज जो होता है, जो बाकी के जो अकाउंट हैं, बाकी की जो जमा योजनाएँ हैं उनसे ज़्यादा मिलता है। व्यक्तिगत रूप से अथवा जीवन साथी के साथ संयुक्त रूप से इसको खुलवा सकता है कोई भी वृद्ध। इस ये इसमें अलग-अलग तारीखों में ब्याज देय होता है, ये इसके बारे में बताया गया है। इसके बाद है बीमा सेवाएँ। तो बीमा क्या होता है, बीमा सेवा जो होती है, बीमा में दो पक्षों के बीच एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, एक अनुबंध होता है, जिसके की माध्यम से एक पक्ष दूसरे पक्ष का जो जोखिम है उसको उठाता है। किसके एवज में? एक प्रीमियम के एवज में। एक प्रीमियम वसूल करता है और ये गारंटी देता है कि अगर आपको कोई नुकसान होगा तो मैं उसको वहन करूंगा। तो इस प्रकार की जो सेवा दी जाती है वो बीमा होती है। इसमें एक बीमा कर्ता होता है और एक बीमाकृत होता है।
तो हम जो बात कर रहे हैं तो डाकघर इसमें बीमा कर्ता की भूमिका निभाता है। किस प्रकार से दो प्रकार की जीवन बीमा वो करता है, एक तो डाकघर जीवन बीमा और एक ग्रामीण डाकघर जीवन बीमा। तो जो डाकघर जीवन बीमा है वो शुरू तो हुआ था अपने कर्मचारियों के लिए शुरू किया था डाकघर ने, लेकिन उसके बाद उसने केंद्र सरकार, राज्य सरकार और ऐसे ही जो गवर्नमेंट की कुछ और जो संस्थान हैं उनके कर्मचारियों के लिए भी इसको बढ़ा दिया है। इसमें क्या होता है, कर्मचारी जिनकी आयु 50 वर्ष से कम है वो लोग बीमा ले सकते हैं। तो वो एक निश्चित अवधि के लिए निश्चित प्रीमियम के भुगतान पर, निश्चित प्रीमियम के भुगतान पर, मैंने आपसे कहा था ना कि वो एक प्रीमियम लेता है, जो बीमा करता है वो एक प्रीमियम लेता है, उसके अगेंस्ट में आपको एक सुरक्षा देता है, ठीक है। तो उस प्रीमियम के भुगतान पर जीवन बीमा की सुविधा उपलब्ध करवाता है डाकघर। इसी प्रकार से जो ग्रामीण इलाके हैं और जो कुछ ऐसे लोग हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा नहीं है, जो कमज़ोर वर्ग है समाज का, उसके लिए भी डाकघर ने एक स्कीम निकाल रखी है जिसको ये कहते हैं ग्रामीण डाकघर जीवन बीमा। इसमें क्या होता है, ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के लिए और समाज के कमज़ोर वर्गों के लिए डाकघर जो है वो जीवन बीमा बहुत कम प्रीमियम पर, बहुत कम शुल्क लेकर उपलब्ध कराता है। तो बीमे के लिए बहुत ही कम प्रीमियम वसूल करता है उन लोगों से, क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है, वो बहुत कमज़ोर वर्ग से आते हैं। तो इस प्रकार से हमने कुछ सेवाएं इसमें देख ली जो डाकघर द्वारा दी जाती हैं। कुछ सेवाएं हम अगले वीडियो में देखेंगे। तो पहला भाग हम यहीं समाप्त करते हैं और फिर आपसे अंत में ये वही अनुरोध है कि आप लोग इस वीडियो को अपने उन दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें जो कि व्यवसाय अध्ययन विषय किसी भी बोर्ड से पढ़ रहे हों, NIOS से पढ़ रहे हों या यूपी बोर्ड से, उत्तराखंड बोर्ड से, राजस्थान बोर्ड से, जिस भी बोर्ड से पढ़ रहे हों। तो धन्यवाद। अगले वीडियो में हम लोग इस जो अध्याय था डाक सेवाओं का, उसका जो शेष भाग है वो पढ़ेंगे। धन्यवाद।